Hello everyone, this is Manish, welcome back to our YouTube channel corpus juris. आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करने वाले हैं जीव विज्ञान के अंतर्गत जो है उसकी उपशाखाएं जो है उनसे रिलेटेड जो भी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे उनको हम देखेंगे, तो वीडियो लास्ट तक देखना। उसके बाद जो है हम नेक्स्ट वीडियो में जो है इससे संबंधित जो कोई भी जो है अब तक प्रीवियस ईयर में जो है क्वेश्चन बने हैं, चाहे वो आईएएस हो, चाहे वो पीसीएस हो, चाहे कोई भी एग्जाम का जो है आप प्रिपरेशन कर रहे हो, उन सब में जो ये बेनिफिट होगा। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको जान लेना जरूरी है कि जीव विज्ञान वाकई में होता क्या है। ठीक है, उससे पहले हमको जानना है कि विज्ञान क्या होता है। ठीक है, तो ये चीज़ सबको पता होना चाहिए कि साइंस जो है किसी भी चीज़ का कोई ज़रूरी नहीं कि विज्ञान मतलब physics chemistry math, physics chemistry biology, ये सब चीज़ कोई नहीं है। ठीक है, तो किसी भी चीज़ की अगर कह रहे कि सुव्यवस्थित ढंग से और क्रमबद्ध तरीके से अगर उसकी ज्ञान अर्जित करना, उसकी पढ़ाई करना ही क्या कहलाता है, जो है विज्ञान कहलाता है। ठीक है, अब विज्ञान में यानी कि साइंस में बहुत सारे ब्रांच हैं। ठीक है, एक होता है कि अगर मतलब देखा जाए तो बहुत सारे हैं, लेकिन इसको मेनली जो है दो वर्गों में विभाजित किया गया है। ठीक है, क्लासिफिकेशन अगर किया किया जाए तो एक है जिसे बोलते हैं नेचुरल साइंस, जिसे और दूसरा नंबर बोलते हैं जिसे सोशल साइंस। ठीक है, नेचुरल साइंस और सोशल साइंस दो हिस्से में इसको डिवाइड किया गया है। ठीक है, अच्छा, अब कह रहे हैं कि यहाँ पे जो नेचुरल साइंस है, ठीक है, तो इसको भी दो हिस्से में डिवाइड कर दिया गया। यानी कि सोचो यहाँ पे हम यहाँ पे ऐसे दिखा देते हैं कि जो साइंस है, साइंस को एक हिस्से में बताया ये कि नेचुरल साइंस है, ठीक है, और दूसरे को बताइए सोशल साइंस है। सोशल साइंस, तो सोशल साइंस हमको नहीं अभी देखना है। नेचुरल साइंस में एक डिवाइड किया जिसे बोलते हैं हम लोग एक फिजिकल साइंस। नेचुरल साइंस के दो हिस्से, फिजिकल साइंस और दूसरा जो है बायोलॉजिकल साइंस। ठीक है, तो अभी हम जो हमारा जो जीव विज्ञान है, ठीक है, वो किस में हम लोग पढ़ेंगे, वो है नेचुरल साइंस के अंदर जो है जो बायोलॉजिकल साइंस है, ठीक है, जिसे लाइफ साइंस के नाम से जानते हैं, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो आई थिंक ये चीज़ें समझ में आया। सबसे पहले लैमार्क और ट्रेवेरेनस करके जो साइंटिस्ट थे वो जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग करते हैं। आई होप ये चीज़ें आप समझ में आया। जीव विज्ञान यानी जिसे बोलते हैं biology, ठीक है, biology दो वर्ड से मिलके बना है। ठीक है, बायो का मतलब होता है लाइफ ठीक है। लोगी जो वर्ड है वो लोगोस से मिलके बना है। बायो का मतलब तो लाइफ और logos, logos means to study, ठीक है, टू स्टडी यानी कि एक स्पष्ट शब्दों में हम कह सकते हैं टू स्टडी अबाउट लाइफ, ठीक है, टू स्टडी अबाउट लाइफ यानी कि जीवन के बारे में, जीवन के बारे में अध्ययन ही क्या कहलाता है, जीव विज्ञान कहलाता है। और सबको, हम सबको पता है कि जो लाइफ है ना वो प्लांट के पास भी है, ठीक है, और एनिमल के पास भी है। ये आई I mean mean, हम कह सकते हैं कि जो लिविंग बीइंग्स है वो प्लांट भी है और एनिमल भी है। तो प्लांट को हम बोलते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज में, यानी कि इसकी जो भाषा है साइंस में, इसको बोलते हैं फ्लोरा। क्या बोलते हैं? फ्लोरा। और एनिमल को बोलते हैं फौना। तो ये भी हमको ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद एक होता है बॉटनी, ठीक है, टू जो इसमें बॉटनी में क्या होता है, टू स्टडी, जो इसमें इसकी पढ़ाई करते हैं टू स्टडी अबाउट जो है और जितने भी जो वनस्पति होते हैं, प्लांट्स होते हैं, ठीक है, to study about special plant के बारे में, ठीक है, तो वनस्पति पौधों के बारे में अध्ययन जो है क्या कहलाता है, बॉटनी कहलाता है। और वही जो एनिमल की बात कर लेते तो एनिमल की यानी कि फौना की स्टडी जो है जूलॉजी कहलाती है, ठीक है, यानी कि जानवरों के बारे में स्टडी जो है जूलॉजी कहलाती है, जिसे जंतु विज्ञान कहते हैं। तो ये जीव विज्ञान के तीन हिस्सों में, मतलब दो हिस्से में, एक बॉटनी और दूसरा जो है जूलॉजी के बारे में हम लोग देखेंगे। एक बार फिर से हम रिकॉल करते हैं तो हम लोगों ने देखा कि जो साइंस होता है, साइंस के दो हिस्से होते हैं, एक दो वर्ग में डिवाइड किया जाता है, एक प्राकृतिक विज्ञान नेचुरल साइंस और दूसरा जो है सामाजिक विज्ञान जिसे सोशल साइंस कहते हैं। सोशल साइंस के अंतर्गत जो भी जैसे पॉलिटिकल साइंस, ठीक है, नॉर्मली जो भी साइंस आते हैं उन सबों को भी तो क्रमबद्ध अध्ययन करते हैं, तो वो सब इसमें आ जाते हैं। बट यहाँ पे जो प्राकृतिक साइंस है, नेचुरल साइंस है, ठीक है, इसमें हम जिसको बायोलॉजिकल साइंस कहते हैं, इसमें हम स्टडी करते हैं biology का। तो इसके अंदर जो है हम बात करते हैं, ठीक है, तो हम देखेंगे कि इसी में जो है आपका ये जो है जीव विज्ञान पढ़ता है, biology पढ़ता है, ठीक है। अब एक चीज ध्यान से समझना कि इन्हीं की शाखाओं के बारे में बहुत सारे जो है जो बायोलॉजिकल साइंसेस के बहुत सारे छोटे-छोटे शाखाएं हैं जिनके बारे में हम स्टडी कर, करेंगे, ठीक है। तो उसमें जो इम्पोर्टेंट करने के मतलब है तो बहुत सारा, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, जब मैं एमसीक्यू सॉल्व कराऊंगा या प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस होंगे पीवाईक्यू, वहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रीवियस ईयर में बहुत सारे ऐसे रिपीटेड हैं, तो हमको वही करना है जो एग्जाम में हमसे पूछा जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा हमको पढ़ना नहीं है, मतलब ठीक है, इस पर पीएचडी नहीं करना है, ठीक है, हमको ऐसा पढ़ना है कि जो हमारे एग्जाम के लिए परफेक्ट हो, ठीक है। तो हम जो जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा उसको हम क्या करेंगे, उसको हम पॉइंट आउट करेंगे, ठीक है, और आप जो है अपने नोटबुक में अच्छे से उसको जो है नोट डाउन कर लेना, ठीक है। जो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जूलॉजी के बारे में, ठीक है, जंतुओं के बारे में जो है अध्ययन करना, बस इतना समझना, जूलॉजी का मतलब जंतु के बारे में स्टडी करना, ठीक है। बॉटनी के बारे में जो पादक जो पादप होते हैं, प्लांट होते हैं, उनके बारे में स्टडी करना, ठीक है। ये भी कई बार पूछा गया पैलियोबायोलॉजी या इसको बोलते हैं पैलियोन्थोलॉजी, ठीक है, जिसके बारे में जीव जंतु और पादपों के जीवाश्म के बारे में, जीवाश्म उसे कहते हैं जो हजारों वर्षों पहले जो प्लांट और एनिमल जमीन के अंदर दब चुके हैं, ठीक है, तो उनके जो जो जीवित मृत जो जो मटेरियल्स होते हैं वो मिल रहे हैं तो उसे जीवाश्म कहते हैं, ठीक है, तो ये याद रखना, ठीक है। तो बस इसकी स्टडी जो है पैलियोबायोलॉजी या पैलियोन्थोलॉजी कहलाती है, ठीक है। पैलियोबॉटनी हमको नहीं देखना है, इकोलॉजी हमको देख लेना है, ठीक है। इकोलॉजी का मतलब होता है, सबको पता है कि जो बायोटिक होते हैं, ठीक है, एक होता है बायोटिक, ठीक है, एक होता है एबायोटिक, दो कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। उससे पहले पहले समझ लो एनवायरनमेंट के बारे में, जिसे पर्यावरण कहते हैं। तो पर्यावरण उसे कहते हैं कि जो तुम्हारे चारों तरफ चीज़ें दिखाई दे रही हैं, जो कनेक्टेड हैं तुमसे, ठीक है, वो सारे के सारी चीज़ें पर्यावरण हैं, ठीक है। पर्यावरण, पर्यावरण दो शब्दों से मिलके बना है, जिसका परि प्लस आवरण, ठीक है। परि का मतलब होता है तुम्हारे चारों तरफ, आवरण का मतलब होता है घिरा हुआ क्षेत्र, ठीक है। तुम्हारे चारों तरफ वो क्षेत्र, वो चीज़ें, वो हर चीज़ें जो तुमसे जुड़ी हुई हैं, वो पर्यावरण कहलाता है। जब हम पर्यावरण में देखेंगे तो उसमें दो चीज़ें आती हैं, एक आता है बायोटिक, ठीक है, एक आता है बायोटिक, ठीक है, और एक आता है एबायोटिक। दो चीज़ें हमको समझना है। तो बायोटिक का मतलब होता है कि लाइफ, जिनके पास लाइफ होती है वो बायोटिक कंपोनेंट कहलाते हैं, और जिसके पास, जिसे बोलते हैं हिंदी में जैविक, और एबायोटिक को बोलते हैं अजैविक। जिनके पास लाइफ नहीं होती है वो अजैविक यानी कि एबायोटिक कंपोनेंट कहलाते हैं, ठीक है। अब इनके बीच, इनके बीच जो आपस में इंटरेक्शन होता है, ठीक है, इनके बीच जो आपस में इंटरेक्शन होता है, ठीक है, the interaction between biotic and abiotic component known as the ecosystem. अच्छा, अब तो ये समझ में आया कि बायोटिक में जैसे मान लो प्लांट आ गया, ठीक है, बायो, बायोटिक में क्या आ गया, प्लांट आ गया, एनिमल आ गया, ठीक है, ये चीज आ गया। बट एबायोटिक में क्या आएगा, तो एबायोटिक में देखो माउंटेन आ सकता है, ठीक है, रिवर आ सकते हैं, ठीक है, सॉइल आ सकता है, वाटर आ सकता है, मतलब ये सारे जितने भी पॉइंट्स हैं, ठीक है, इनके पास लाइफ तो है नहीं, बट ये इनके वजह से हमारी लाइफ जो है डिस्टर्ब हो सकती है अगर ये चीज़ें नहीं रहें तो। कहीं ना कहीं हम इनसे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं। तो हम अगर हमसे पूछे कोई इकोलॉजी क्या होती है तो the interaction between biotic and abiotic, ठीक है, यानी कि इन दोनों के बीच की जो इंटरेक्शन है for the survival of life, ठीक है, is known as the ecosystem, ठीक है, और इसकी स्टडी जो है इकोलॉजी कहलाती है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ इकोलॉजी क्या है, सजीव और उनके चारों तरफ के पर्यावरण के प्रभाव का अध्ययन, क्या इफेक्ट पड़ा, इंटरेक्शन क्या है, इकोलॉजी कहलाती है। तो आई थिंक ये चीज़ आप समझ में। जेनेटिक्स क्या होता है, तो जेनेटिक्स जो है जीव के जो अनुवांशिक लक्षण होते हैं उनके बारे में स्टडी करना, ये चीज़, ठीक है। फिजियोलॉजी शरीर के बारे में, यानी कि शरीर के ऊपर ही ऊपर। अब देखो ये इसको भी समझ लेते हैं क्या होता है फिजियोलॉजी। सपोज कर लो कि किसी के बारे में स्टडी करना, ठीक है, अगर सोच लो बॉडी का कोई पार्ट है, ठीक है, बॉडी पार्ट, तो बॉडी के पार्ट का अपर दो, दो हिस्से होंगे, एक अपर हिस्सा मतलब ये कोई भी पार्ट ले लो, ठीक है, किडनी, हार्ट, ये सब जो है इसके ऊपर स्टडी करना, ठीक है, और एक इनर वाले हिस्से में स्टडी करना। तो जो अपर लेयर पे स्टडी करते हो उसको तो फिजियोलॉजी बोलते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, फिजियोलॉजी, ठीक है। और इनर की बात करते हैं तो इसको बोलते हैं एनाटॉमी। एनाटॉमी का मतलब होता है उसको कट करके इंटरनल चीज़ों के बारे में पढ़ना, स्टडी करना एनाटॉमी कहलाता है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, फिजियोलॉजी का मतलब शरीर के विभिन्न भाग के कार्यों के बारे में अध्ययन करना, ठीक है। पैडोलॉजी कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। पैडोलॉजी मतलब मृदा से रिलेटेड है, तो मृदा के बारे में, उसके निर्माण, उसके प्रकार, ये सब चीज़ों के बारे में स्टडी करना पैडोलॉजी कहलाता है। बहुत ही आसान है, इस चीज़ को आपको ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है, ठीक है, जेरेंटोलॉजी। जेरेंटोलॉजी ये भी कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, वृद्धावस्था से रिलेटेड है। उसके बारे में क्या जो है वृद्धावस्था में क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या स्टेज होते हैं, कैसे उनके पहलू, जो भी मनोवैज्ञानिक तरीके से ये सारी चीज़ें के बारे में स्टडी करना, बस इतना समझ लेना, जेरेंटोलॉजी वृद्धावस्था, ठीक है। एथोलॉजी हमको नहीं समझना है, बायोनिक्स नहीं समझना है, ठीक है। उसके बाद इसमें जो है बायोनिमिक्स समझना है। बायोनिमिक्स पूछा हुआ क्वेश्चन है कि वातावरण के संबंध, यानी कि लिविंग बींग्स और वातावरण का संबंध ही बायोनॉमिक्स कहलाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हमको समझ लेना है। अब थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेना है मायोलॉजी, ठीक है, जो मनुष्य की पेशियों होती है उनके बारे में स्टडी करना इंपॉर्टेंट नहीं उतना। मैमोलॉजी मैमल से रिलेटेड होता है, स्तनधारी, जो जो बच्चे, जो जो जानवर अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं उसे स्तनधारी बोलते हैं, तो ये मैमल्स होते हैं, ठीक है। उसका बायोनॉमी नहीं देखना है, बायोमेट्री मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बायोमेट्री में क्या होता है, गणित और सांख्यिकी, ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू जो होती हैं उसके तकनीकों के हिसाब से जो है जीव विज्ञान का स्टडी करना ये कहलाता है, ठीक है। एंथोलॉजी, इसको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फूलों के बारे में अध्ययन करना, याद रखना। पैलिनोलॉजी, ठीक है, पैलिनोलॉजी मतलब जो पराग कण होते हैं फ्लावर्स के, उनके बारे में स्टडी करना। ऑन्कोलॉजी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कैंसर के बारे में स्टडी करना, कैंसर से संबंधित जो ट्यूमर वगैरह होते हैं उसके बारे में स्टडी करना। कांड्रियोलॉजी, जो उपास्थियाँ होती हैं उनके बारे में स्टडी करना कांड्रोलॉजी कहलाता है। ऑस्टियोलॉजी, अस्थियों के बारे में, ठीक है। हेमेटोलॉजी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, हीमोग्लोबिन से रिलेटेड है, रुधिर के बारे में स्टडी करना। न्यूरोलॉजी, इसके डॉक्टर न्यूरोलॉजिस्ट होते हैं, तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम, ठीक है, उसकी स्टडी करना। ये पैथोलॉजी आप सबको पता होगा कि जो भी कोई रोगों के प्रकृति, लक्षण और उनके बारे में जानकारियाँ देता है उसके बारे में अध्ययन करना जो है पैथोलॉजी कहलाती है, ठीक है। वायरोलॉजी इंपॉर्टेंट है, वायरस के बारे में स्टडी करना। बैक्टीरियोलॉजी, बैक्टीरिया के बारे में स्टडी करना। एंटोमोलॉजी जो होता है कीट के बारे में स्टडी करना, ठीक है, कीटों के बारे में स्टडी करना क्या कहलाता है, एंटोमोलॉजी कहलाता है। I think ये चीज़ें आपको समझ, जो भी मैं ट्रिक कर रहा हूँ उसको अच्छे से आपको नोट डाउन कर लेना है, क्योंकि ये से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ठीक है। उसके बारे में जो है ये सारा चीज़ें हमको नहीं पढ़ना है। इक्थियोलॉजी एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, जो मत्स्य की संरचना, जो मछलियाँ होती हैं उनके बारे में स्टडी करना ही कहलाता है। सर्पेंटोलॉजी पूछा हुआ क्वेश्चन है, स्टेट पीसेस में सर्पों के बारे में, सांपों के बारे में स्टडी करना जो है सर्पेंटोलॉजी कहलाता है। Ornithology most and most important है, पक्षियों के बारे में स्टडी करना। डर्मेटोलॉजी, ठीक है, डर्मिस, अपर डर्मिस, ये सब त्वचा से रिलेटेड है, तो ये भी याद रखना, कुछ लिंक करके ऐसे याद कर लेना, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे। अब हम बात कर लेते हैं, ये तो हमने देखा कि कौन से जो है वो साइड इसके हैं कि स्टडी करना। अब कुछ उससे संबंधित जो है उत्पाद वगैरह देख लेते हैं कौन कौन से हैं, ठीक है। आ, तो देखते हैं, ये भी यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। एपी कल्चर सीधे सीधे बोलना है, बस शहद से रिलेटेड है, शहद का उत्पादन संबंधित है। एवी कल्चर पक्षियों के बारे में है। एक्वा का मतलब होता है पानी, जलीय जीव जंतु के बढ़ावे के लिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। पीसी कल्चर मछली पालन, एग्रीकल्चर फसलों की और पशुपालन की वृद्धि के लिए कृषि से संबंधित है। सेरीकल्चर काफ़ी पूछा गया क्वेश्चन है, रेशम कीट पालन से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद फ्लोरिकल्चर पूछा हुआ क्वेश्चन है, फूलों की खेती इंपॉर्टेंट यहाँ से। ओलरीकल्चर सब्जियाँ, ठीक है, उगाई जाती हैं। हॉर्टिकल्चर फूल फल सब्जियों के और मसालों की खेती को हॉर्टिकल्चर कहते हैं। तो यानी apiculture, aviculture, algaculture, pisciculture, agriculture, sericulture, floriculture, olericulture, horticulture, इतना यहाँ से आपको ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं नीचे की तरफ, थोड़ा सा देख लेते हैं और क्या है यहाँ पे। तो यहाँ पे अब हमको देखना है पोमोलॉजी। पोमोलॉजी यहाँ पे पढ़ा है फलों की कृषि, ठीक है।
ये याद रखना। एग्रोनॉमी फसलों की खेती, ठीक है। वर्मी कल्चर, ठीक है, कृषि उत्पादन विद्युत पता है केच केचुआ से रिलेटेड है, क्योंकि फार्मर का जो है फ्रेंड माना जाता है, ये भी याद रखना। उसके बाद ओली कल्चर, ओली ओलिव से रिलेटेड जैतून के उत्पादन से संबंधित है, ये भी याद रखना। यहाँ पे वीटी कल्चर इंपॉर्टेंट है, अंगूर के उत्पादन से संबंधित, ठीक है। उसके बाद मोरी कल्चर कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, शहतूत की खेती, ठीक है, मोरी कल्चर कहलाती है, तो ठीक है। उसके बाद जो है ये चीज़ें समाप्त हुई। उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे इसके जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पूछे गए हैं, ठीक है, उसके बारे में, ठीक है। तो आई थिंक जो है ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं ये वीडियोस कैसा लगा, आपके लिए कितना हेल्पफुल है। अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ अगर फ्रेंड्स अगर हमारे इस यूट्यूब चैनल में हम नए व्यूअर्स हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you so much.